गाइस जब मैंने वेब डेवलपमेंट की जर्नी अपनी स्टार्ट करी थी तो मैंने लोगों से पूछा था कि यार ये वेब डेवलपमेंट सीखते कैसे हैं, और जो मुझे आंसर्स मिले कि यार एंगुलर सीख लो, व्यू सीख लो, ये सीख लो, वो सीख लो, इतनी सारी टेक्नोलॉजीज़ का नाम सुनकर मेरे दिमाग के ढक्कन उड़ गए। और आज भी मुझसे बहुत सारे लोग इस बात की शिकायत करते हैं कि स्टार्ट करें तो कहाँ से करें। ये वीडियो आप लोगों को गाइड करेगा कि क्या आप लोगों की स्ट्रैटेजी होनी चाहिए। मैंने पूरी लिस्ट बना के रखी हुई है और बकेट टेक्निक बताऊंगा क्या है। एक बकेट टेक्निक है जो कि मैंने यूज़ करके वेब डेवलपमेंट को मास्टर किया, आप भी यूज़ करके कर सकते हैं। इन सब चीज़ों की बात करेंगे फटाफट से, लेकिन सबसे पहले बात करूंगा कि वेब डेवलपमेंट के बेसिक्स की, ठीक है। तो सबसे पहले बेसिक्स क्या है, वो क्या चीज़ें हैं जो आपको सीखनी चाहिए, ठीक है। और ये सब बताने के बाद इसकी जब मैं बात करूंगा तो एक शॉर्टकट बताऊंगा आप लोगों को, और वो शॉर्टकट बहुत धमाकेदार होने वाला है, but at the same time आप लोग के लिए ये भी इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले इसको सुनते हैं, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बेसिक्स। तो आपको कोई भी website बनाने के लिए चाहिए होता है HTML, CSS और JavaScript। और मुझे पता है आप लोगों ने ये चीज़ सुनी होगी पहले भी, ये कोई नई चीज़ पहली बार नहीं सुन रहे हैं आप लोग, और अगर सुन रहे हैं तो भी कोई बात नहीं, ठीक है। मैं इनके बारे में बहुत जल्दी बताऊंगा। ये स्केलेटन होता है किसी भी एक website का स्केलेटन। जैसे कि आप लोग मान लो एक गाड़ी चला रहे हो तो वो जो गाड़ी का स्केलेटन मुखड़ा जो होता है बिना इंजन के, बिना कलर के, बिना डिज़ाइन के, वो HTML है। उसके बाद आपने उस गाड़ी को थोड़ा सजा दिया, उसके अंदर कलर वगैरह कर दिए, आप ऐसा समझ लो आपने CSS की सहायता से उसके डिज़ाइन को थोड़ा अच्छा कर दिया, उसके व्हील्स को अच्छा कर दिया, कलर कर दिया उसके अंदर, ये सारी चीज़ें आप CSS से कर सकते हो। उसके बाद JavaScript। JavaScript क्या है कि कौन सा बटन दबाकर क्या होगा, उसका इंजन और सारी जो प्रोग्रामिंग है गाड़ी की, कुछ ऐसा समझ लो आप JavaScript है। वेबसाइट्स में भी ऐसी होता है। HTML क्या होता है कि भाई बटन कहाँ पर आएगा। अगर मान लो ये एक मेरी website है www.something.com, तो यहाँ पर इमेज आएगा कि नहीं आएगा, बटन यहाँ पर आएगा, ये सब चीज़ें आपकी HTML देखती है, ठीक है। HTML में आप बस स्पेसिफाई कर सकते हो कि यार यहाँ पर बटन, यहाँ पर मेरा टेक्स्ट आएगा, यहाँ पर पैराग्राफ स्टार्ट हो रहा है, यहाँ पर हेडिंग स्टार्ट हो रही है, ये सब चीज़ें आप स्पेसिफाई कर देते हो, ठीक है। उसके बाद आप CSS से क्या करते हो, इस चीज़ को आप CSS की सहायता से बताते हो कि ये चीज़ कहाँ होनी चाहिए, इसकी ये गैप क्या होनी चाहिए, इस इमेज का साइज़ कितना होना चाहिए, अगर मैं इसको छोटा कर दूं विंडो को तब क्या यहाँ पर होना चाहिए, मीडिया क्वेरीज टाइप की कुछ चीज़ होती है उससे हम करते हैं, बट डिटेल में नहीं जाऊँगा CSS की। यहाँ पर आपको समझना ये ज़रूरी है कि HTML स्केलेटन है, ठीक है, स्केलेटन। CSS क्या है, CSS design के लिए यूज़ होती है और JavaScript लॉजिक के लिए यूज़ होती है, ठीक है। ये हमने देख लिया, ठीक है, और ये बहुत बेसिक है। लेकिन क्या हमें HTML, CSS और JavaScript में मान लो हम इसको इस ऑर्डर में पढ़ रहे हैं तो क्या ऐसा नहीं होगा कि हम कहीं फंस गए? क्या हम सारी चीज़ों को 100% 100% 100% करें?
क्या ये करना आइडियल रहेगा? नहीं। और वहाँ पर काम आती है बकेट टेक्निक, जो कि मैंने आप लोगों के लिए डिज़ाइन करी है। क्या है ये बकेट टेक्निक? मैं कहता हूँ आप अपने वेब डेवलपमेंट नॉलेज का एक बकेट बना लो। क्या बना लो? एक बकेट बना लो वेब डेवलपमेंट नॉलेज का, ठीक है। ध्यान से सुनना इस बात को। और आप लोग क्या करो, जो HTML है उसको 80% सीखो। अब आपको 100% क्यों ना सीखूं, HTML तो बहुत आसान है। HTML के अंदर भी कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड हैं, जैसे कि कैनवस, ठीक है। तो मैं कहूँगा HTML आप 80% सीखो। और क्या 80% सीखना है ये कैसे पता चलेगा, मैं आप लोग को ये भी बताऊंगा। बट अभी आप लोग को इतना समझ लो, HTML हम 80% सीखेंगे। क्या 80% सीखेंगे ये मैं आप लोग को बाद में बताऊंगा। अभी हम सिर्फ 80% सीखेंगे, हम पूरी HTML मास्टर नहीं करेंगे, हम सिर्फ 80% सीखेंगे। शायद आप लोगों को इस तरह से कोई नहीं बताएगा, मैं एक्सपीरियंस के हिसाब से बता रहा हूँ। आपको अगर जल्दी से जल्दी वेबसाइट्स बनानी है और अपने वेब डेवलपमेंट कैरियर को ऑप्टिमली आगे बढ़ाना है तो ये आपको करना ही पड़ेगा। कुछ और आप करते हो तो मे बी आप पहुँचोगे डेस्टिनेशन तक, पर मेरे हिसाब से this is the fastest way, this is the fastest way. याद रखना इस बात को। CSS की बात करता हूँ, CSS में मैंने यहाँ पर नंबर को 60 लिखा हुआ है। अब आप कहोगे यार मैं 60% CSS क्यों सीखूं, मैं 100 क्यों ना सीख लूं, आऊंगा उस पर भी 60%। और मैं जल्दी से JavaScript भी लिख देता हूं। JavaScript बाय द वे एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, तो अगर आप लोग ने कुछ भी कंप्यूटर साइंस में कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं पढ़ी है तो आप लोग यहाँ से अपनी प्रोग्रामिंग जर्नी स्टार्ट कर रहे होंगे, ठीक है। अब ये 80 60 50 क्यों है, 100 100 100 क्यों नहीं है? सुनने में तो बहुत अच्छा लगता है 100 100 100, लेकिन अगर आप 100 100 100 कर रहे चलोगे तो आपके दिमाग के ढक्कन उड़ जाएंगे। अगर आपने CSS में अटक गए, अगर मान लो HTML भी आपको लगता है आपने 100% कर ली, जो कि आपने शायद करी नहीं होगी। जितने भी लोग कहते हैं मुझे HTML आती है, उनको कई कॉन्सेप्ट्स HTML के ऐसे हैं जो शायद नहीं आते होंगे, जैसे कि कैनवस हो गया, और भी बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स हैं HTML के अंदर जो कि शायद उनको नहीं मालूम होंगे। मैं कहता हूं कि आप HTML सिर्फ इतनी सीख लो कि आप एक पेज का लेआउट बनाना सीख जाओ। हम कैनवस की बात नहीं कर रहे हैं, आपको सिर्फ इतनी चीज़ें सीखनी है जो कि आप देखते हो, जैसे कि बटन देखते हो आप एक वेबसाइट के अंदर, आप एक वेबसाइट के अंदर हेडिंग्स देखते हो, आप एक वेबसाइट के अंदर पैराग्राफ्स देखते हो, और भी कई चीज़ें जो कि आप एक वेबसाइट के अंदर देखते होगे, ठीक है। वो सारी चीज़ें आपको सीखनी है और कोशिश करना है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा इसको सीख पाओ, क्योंकि ये सबसे आसान चीज़ है, ठीक है। उसके बाद CSS एक ऐसी चीज़ है जहाँ पर लोग अटक जाते हैं, और अगर आपने स्टार्ट करके रुके हो वेब डेवलपमेंट तो आपको पता होगा मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ। आपने क्या करना है, CSS को सिर्फ इतना सीखना है कि आप लोग अपने इमेज को कलर कर लो, मतलब कि बैकग्राउंड वगैरह दे लो, बॉर्डर्स दे लो, और आप लोग पैडिंग देना सीख लो, मार्जिन देना सीख लो, आईडी सीख लो, क्लास सीख लो, आईडी, क्लास हो गया, मार्जिन हो गई, पैडिंग हो गई, और मतलब मैं यहाँ पर कह ये रहा हूँ कि कुछ कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें CSS की, आप उनको स्किप करने में बिल्कुल भी हिचकिचाओ मत। और मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप ज़िंदगी भर के लिए उनको स्किप करोगे, आप उन पर वापस आओगे। अभी आपने 60% CSS सीखनी है और 60% CSS आपको एक वेब पेज को डिज़ाइन करने में सक्षम होगी, ठीक है। आप कर पाओगे, एक वेब पेज डिज़ाइन कर पाओगे, ठीक है। ये करने के बाद आपको JavaScript सीखनी है 50%। अब आप कहोगे बस 50%, नहीं, 50% भी बहुत है JavaScript। JavaScript में बहुत कॉम्प्लिकेटेड कॉन्सेप्ट्स हैं यार। JavaScript में प्रोमिसेस का कॉन्सेप्ट है, JavaScript में Object Oriented Programming होती है, JavaScript में प्रोमिसेस हो गई, कॉल बैक्स हो गई, और उसके बाद बहुत सारे ऐसे कॉन्सेप्ट्स होते हैं जो कि एक बिगिनर के लिए कॉम्प्लिकेटेड होंगे। मैं यहाँ पर कॉम्प्लिकेटेड बोलकर ये नहीं बोलना चाहता कि आपसे हो नहीं पाएगा, कॉम्प्लिकेटेड एक बिगिनर के लिए वो होंगे। तो मैं तो कहता हूँ कि variable, constants, functions, while loop, if else, ये सब चीज़ें आप एक बार पढ़ के JavaScript को 50% डन कर दो कि यार मुझे JavaScript आती है। अब इस पॉइंट पे आपको CSS, HTML, JavaScript तीनों आती हैं। अब आपको क्या बकेट में ऐड करना है, प्रोजेक्ट्स, ठीक है, आपको प्रोजेक्ट्स ऐड करना है। और जब भी आपको लगता है कि आप कोई काम नहीं कर पा रहे हो, आपको वापस आना है। समझ रहे हो मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ यहाँ पर? आपको वापस आना है और अपने कॉन्सेप्ट्स को ब्रश अप करना है। लेकिन वापस आने से पहले आपको कम से कम दो चार प्रोजेक्ट्स बना लेने हैं। और प्रोजेक्ट्स बनाते समय हो सकता है कि आप लोग कुछ चीज़ें सीख लो, ठीक है। तो HTML, CSS, JavaScript को इस तरह से सीखना है, ऐसे नहीं सीखना है कि एक इतनी मोटी बुक उठा ली आपने HTML की, इतनी मोटी उठा ली CSS की और इतनी मोटी JavaScript की, और आप दो दिन के बाद ये कहते हुए मिल रहे हो कि यार मुझसे तो ये हो ही नहीं पाएगा। अगर आप ऐसा करोगे तो आपसे नहीं हो पाएगा, क्योंकि बहुत टाइम लग जाएगा, इतना पेशेंस किसी का नहीं होता है। और मैं यहाँ पर रिज्यूम कर रहा हूँ कि आप अगर एक Web Developer बनना चाहते हो तो डेफिनेटली आपका कुछ और फुल टाइम काम है, या तो आप स्टूडेंट हो या आप जॉब में हो, ऑब्वियसली आप अपना 100% टाइम इस चीज़ को नहीं दे सकते। मोस्ट ऑफ द पीपल की बात हो रही है, एक्सेप्शंस हो सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों ने क्या करा है कि आप लोगों ने फ्रंट एंड सीख लिया कुछ इस तरह से, ठीक है। अब यहाँ पर मैं आप लोगों को एक चीज़ और बताता हूँ, कुछ हमारे पास शॉर्टकट्स होते हैं, ठीक है। क्या है ये शॉर्टकट्स? ये शॉर्टकट्स हैं बूटस्ट्रैप, टेलविंड CSS। ये क्या चीज़ें होती हैं? ये CSS के फ्रेमवर्क्स होते हैं, ठीक है। ये CSS के जो फ्रेमवर्क्स हैं ये किसी और ने आप लोगों के लिए कुछ आईडीज एंड क्लासेस लिखी हुई हैं और आप उनके द्वारा किए गए काम को यूज़ कर सकते हो टू मेक ऑसम वेबसाइट्स। ये सुनने में तो बहुत अच्छा लग रहा होगा आपको, आप कह रहे होगे कि यार किसी ने ऑलरेडी कर दिया है, मैं उसके ही बटन्स, मैं उसका ही जो बॉर्डर है या फिर उसका ही कुछ भी डिज़ाइन उसने बनाया है वो मैं कंपोनेंट वाइज अपनी website में यूज़ कर पाऊंगा। लेकिन इसका ड्रॉबैक ये है कि अगर आपको किसी डिज़ाइनर ने डिज़ाइन दिया है और उसने कह दिया कि यार मुझे बटन कुछ इस तरह का चाहिए, तो आप इनका यूज़ करके डायरेक्टली नहीं बना सकते, आपको CSS आनी चाहिए। जैसे कि बूटस्ट्रैप के अंदर एक सर्कुलर बटन या फिर आपको अगर एक partially circular button, elliptical button चाहिए बहुत चौड़ा सा, उस तरह के कस्टमाइजेशन आप नहीं कर सकते एज ऑफ नाउ, ठीक है। तो अगर आपको एक बहुत चौड़ा इलिप्टिकल बटन चाहिए और कितना इलिप्टिकल आपको चाहिए ये भी आप चाहते हो कि स्पेसिफाई आप करो, तो वो सारी चीज़ें करना मुश्किल हो जाएंगी, आप लोग उतना कस्टमाइजेशन नहीं कर पाओगे। और अगर किसी ने आपसे ये कह दिया कि यार यहाँ पर अंदर ब्लैक बॉर्डर हो और उसके अंदर ग्रीन बॉर्डर हो, तो इस तरह के बटन्स आप CSS से बना सकते हो, बूटस्ट्रैप टेलविंड से नहीं बना सकते। ये शॉर्टकट्स उन लोगों के लिए है जो कि एक सफल Web Developer नहीं बनना चाहते, बट Web Developer को पार्ट टाइम लेना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि यार बस मेरी प्राइमरी जॉब कुछ और है, मैं वेब डेवलपमेंट इनकी सहायता से थोड़ा बहुत कर लूँ, और मैं उनको Web Developer कहता भी नहीं हूँ, ठीक है, वो Web Developer कहलाते भी नहीं है। एक Web Developer को ये तीन बेसिक स्किल्स आनी चाहिए। तो ये फ्रेमवर्क्स क्या होते हैं, ये व्यू जेएस, रिएक्ट, एंगुलर, इन सब की भी बात करूंगा। लेकिन उससे भी पहले आप लोगों को एक चीज़ बता दूं कि ये पाथ आप लोगों को एक सफल Web Developer बनना है तो नहीं लेना है, इसलिए मैं इसको मिटा देता हूँ कि यार ये पाथ आपको नहीं लेना है। This is not something you want to go after, ये नहीं आप लोगों को लेना है पाथ, आपने एक सफल Web Developer बनना है। अब एक चीज़ और बताता हूँ आपको कि एक website कैसे काम करती है। ये रहा वेब सर्वर, ठीक है, ये रहा क्लाइंट, और ये क्लाइंट कितने भी हो सकते हैं, यानी कि ये बहुत सारे लोग हैं जो कि इस website को रिक्वेस्ट कर रहे हैं, ठीक है। जैसे मान लो W W W dot CodeWithHarry dot com है और CodeWithHarry dot com का सर्वर इनको रिस्पॉन्स भेजेगा, मान लो index dot H T M L. अभी जो index dot H T M L है इसके अंदर सारी की सारी HTML, CSS और JavaScript कंपाइल करके भेजी है सर्वर ने, और ब्राउज़र इसको पार्स करेगा। यानी कि जब आप कहते हो कि मुझे W W W dot CodeWithHarry dot com दे दो, आप सर्वर से ये चीज़ कहते हो, तो सर्वर क्या करता है, आपको कुछ रिस्पॉन्स भेजता है रिटर्न में, यानी कि आपके पास एक रिटर्न में रिस्पॉन्स जाता है। अब एक बार आपके पास रिटर्न में रिस्पॉन्स चला गया तो आपका ब्राउज़र उस रिस्पॉन्स को पार्स करता है। ये रिस-, ये चीज़ कैसे जनरेट हुई, ये आपका बैकएंड करता है जनरेट। हो सकता है वो HTML के अंदर कुछ डेटाबेस से उठाकर पोस्ट ले आए। फॉर एग्जाम्पल, आप अगर कोई HTML पेज देख रहे हो जिसमें एक ब्लॉग पोस्ट लिखा हुआ है और कमेंट्स लिखे हुए हैं, तो आपके बैकएंड को डेटाबेस से या फिर किसी फाइल से रीड करना पड़ेगा और उसको ये जनरेट करना पड़ेगा HTML, CSS और JavaScript का कॉम्बिनेशन, जो कि वो क्लाइंट को भेजेगा। ये मान लो क्लाइंट है जो कि बैठा हुआ है, इस कंप्यूटर को यूज़ कर रहा है, ठीक है, तो क्लाइंट ये बंदा है, ठीक है। अब ये क्लाइंट यूज़ करना चाह रहा है इस website को, तो जो भी रिक्वेस्ट ये भेजेगा रिटर्न में सर्वर इसको रिस्पॉन्स भेजेगा, और सर्वर वो रिस्पॉन्स कैसे जनरेट करेगा वो काम होता है बैकएंड का।
तो बैकएंड क्या होता है कि जो रिस्पॉन्स जिस रिक्वेस्ट पे आ रहा है, किस रिक्वेस्ट पर क्या रिस्पॉन्स भेजना है, ये बैकएंड डिसाइड करता है। और वो कैसे करेगा, वो डेटाबेस से कुछ क्वेरी कर सकता है, for example blog post query कर सकता है, वो कुछ इमेजेस क्वेरी करके भेज सकता है आपको HTML में एम्बेड करके। तो वो सारे काम आपका बैकएंड करता है। तो अब सबसे बड़ा सवाल ये है कि बैकएंड की कौन सी लैंग्वेज हमें सीखनी है। तो यहाँ पर फटाफट से लिखता हूँ विच बैकएंड, ठीक है। तो देखो बैकएंड के बहुत सारे ऑप्शंस हैं और मैं यहाँ पर ये नहीं कह रहा हूँ कि आपको ये वाला ही सीखना है और ये वाला अवॉइड करना है, बट अगर आप एक एब्सोल्यूट बिगिनर है, आपको कुछ नहीं आता, तो मैं रिकमेंड एक ऐसी चीज़ करता हूँ जिसको बहुत सारे लोग बोलते हैं कि बेकार है, ठीक है, और मैं जस्टिफाई करूँगा कि मैं क्यों रिकमेंड कर रहा हूँ इस चीज़ को। मैं पीएचपी को रिकमेंड करता हूँ फॉर अ बिगिनर, क्योंकि मेरे हिसाब से अगर आप लोग पीएचपी सीखते हो तो आपको समझ में आता है कि किस तरह से आपका ये बैक एंड फ्रंट एंड का जो हैंडशेक है ये काम कर रहा है, ठीक है। और एक बार आप लोग इस चीज़ को समझते हो तो आप लोगों के लिए आसान हो जाता है समझना पूरे वर्कफ्लो को और उसके बाद स्विच करना किसी दूसरे बैकएंड में। ये पूरा प्रोसेस आपके लिए आसान हो जाता है। इसके प्रोज क्या हैं? इसके प्रोज ये हैं कि ये ईजी टू लर्न है, ठीक है, और उसी के साथ साथ बिगिनर्स के लिए बेस्ट है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर इसकी जो लाइब्रेरीज होती है उसका लिमिटेड सपोर्ट है। For example doing machine learning in PHP is not a good idea. करने को आप कर सकते हो, सारे एल्गोरिदम्स इंप्लीमेंट कर सकते हो, बट उसके लिए पाइथन आप यूज़ कर सकते हो, क्योंकि टेंसरफ्लो, साइकिट लर्न जैसे बहुत अमेजिंग प्रोजेक्ट्स ऑलरेडी लिखे हुए हैं। इसीलिए आप लोग पीएचपी को मशीन लर्निंग के लिए अवॉइड करें। पीएचपी का जो सिंटैक्स है, जो if else while वाला सिंटैक्स है, वो JavaScript के बहुत बहुत करीब है। तो ऑलरेडी आप लोगों ने JavaScript सीख रखी होगी, तो पीएचपी आप लोगों के लिए सीखना बहुत आसान होगी, ठीक है। दूसरी जो मैं लैंग्वेज आप लोगों को सजेस्ट करना चाहूँगा वो है नोड जेएस, और मैंने अपने वेब डेवलपमेंट कोर्स में यही यूज़ करी हुई है। ये इसलिए मैं सजेस्ट करूंगा क्योंकि JavaScript आप लोगों को ऑलरेडी आती है, ठीक है, JavaScript ऑलरेडी आती है आप लोगों को। और बस इसके यहाँ पर एक मैं कौन की बात करना चाहूँगा कि इसके अंदर दिक्कत आप लोगों को ये पड़ सकती है कि इसके अंदर कुछ JavaScript के कॉम्प्लिकेटेड कॉन्सेप्ट, जिसकी बात हमने यहाँ पर करी थी कि यार JavaScript 50% सीखनी है, तो जो अगली वाली 50% है वो भी आपको सीखनी पड़ जाएगी अगर आप लोग JavaScript को एज अ बैकएंड यूज़ कर रहे हो, ठीक है। और Node.js को किस तरह से रन करना है कंप्यूटर के अंदर, कभी-कभी ये चीज़ भी कॉम्प्लिकेटेड पड़ जाती है कुछ बच्चों के लिए जो कि स्टार्ट कर रहे हैं और उनको समझ में नहीं आता कंप्यूटर कैसे चलाते हैं, बहुत मतलब बहुत गहराई से नहीं आता, सॉफ्टवेयर पर्सपेक्टिव से बात कर रहा हूँ मैं, कंप्यूटर टाइपिंग से नहीं बात कर रहा हूँ मैं। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा कि आप लोगों को ये दो लैंग्वेजेस रिकमेंड करूँगा, और एक तीसरी अगर मैं रिकमेंड करता हूँ तो वो है पाइथन। लेकिन अगेन टाइम लगेगा अगर आप लोग एक बिगिनर हो, पाइथन सीखोगे, उसके बाद Django और फ्लास्क नाम के दो फ्रेमवर्क्स हैं, उनको आप बैकएंड में यूज़ कर सकते हो। ये बैकएंड के फ्रेमवर्क्स हैं, आप Django और फ्लास्क को बैकएंड में यूज़ कर सकते हो। Node.js अगर आप यूज़ कर रहे हो तो आप मोस्ट प्रॉब्ली एक्सप्रेस यूज़ करोगे, ठीक है। लेकिन अगर आपके ढक्कन उड़ गए ये सब सुन के दिमाग के, तो मैं कहूँगा कि आप इस पे फोकस करो बस अभी एज अ बिगिनर। PHP मुझे सीखनी है ऐसा फोकस करो, और कम से कम पांच वेबसाइट्स बनानी है कॉन्टैक्ट फॉर्म के साथ। और नॉट टू मेंशन, अगर आप डेटाबेस यूज़ कर रहे हो तो As a beginner MySQL use करो पीएचपी के साथ, मोंगोडीबी यूज़ करो नोड जेएस के साथ, और अगर आप पाइथन यूज़ कर रहे हो तो सीक्वलाइट यूज़ करो, क्योंकि ये जेंगो में बाय डिफ़ॉल्ट होता है तो आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब ये डेटाबेस ऐसा नहीं है कि यही यूज़ करने, एज अ बिगिनर मेरी रिकमेंडेशन है, आसान पड़ेगा इसलिए लिख दिया मैंने आपको, ठीक है। तो ये इस तरह से आप बैकएंड जो है वो यूज़ कर सकते हो। और जो पॉइंट यहाँ पर मैं रखना चाहता हूँ, देख लेता हूँ कोई पॉइंट मैंने मिस तो नहीं कर दिया। कुछ चीज़ें जो मैं रिकमेंड नहीं करता हूँ उनकी बात करता हूँ। नॉट रिकमेंडेड, क्या करना है वो तो इंपॉर्टेंट है, लेकिन क्या नहीं करना है वो उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। रिकमेंडेड, आप फ्रेमवर्क्स की तरफ देखो भी मत, यानी कि आप जो JavaScript के फ्रेमवर्क्स हैं उनकी तरफ एज अ बिगिनर मत देखो, ठीक है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कभी नहीं देखना है, कब देखना है उसकी भी बात करेंगे, बट अभी के लिए आप लोगों को JavaScript के फ्रेमवर्क जो एंगुलर, व्यू, रिएक्ट है उनकी तरफ नहीं देखना है, ठीक है। उसके बाद आप लोगों को वेबसाइट बिल्डर्स की तरफ नहीं देखना है, विक्स हो गया और भी पता नहीं कौन कौन से वेबसाइट बिल्डर्स आ गए हैं, गोडैडी वेबसाइट बिल्डर, पता नहीं कौन कौन से वेबसाइट बिल्डर्स आ गए हैं, वो आप लोगों को यहाँ पर नहीं देखना है। उसी के साथ साथ आप लोगों को third party JS libraries as a beginner install नहीं करनी है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ इंस्टॉल ही नहीं करनी है, कभी काम ही मत करो लाइब्रेरीज के साथ। एज अ बिगिनर जेक्वेरी वगैरह आपको यूज़ नहीं करनी है। थर्ड पार्टी, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ जेएस लाइब्रेरीज आप लोगों को, ये तीनों चीज़ें आप लोगों को यूज़ नहीं करनी है एज अ बिगिनर। मैं ये नहीं कह रहा हूँ ये बेकार है, बहुत कमाल की चीज़ें हैं ये, बट एज अ बिगिनर आप लोगों के पास बहुत सिंपल सा Roadmap है। H T M L, C S S, JavaScript, ये भी पूरी नहीं सीखनी है। मैंने यहाँ पर भी आप लोगों का काम सस्ता कर दिया, अस्सी परसेंट, साठ परसेंट, पचास परसेंट, फिर प्रोजेक्ट्स बनाओ थोड़े बहुत। स्टैटिक वेबसाइट्स आप बनाओगे जिसमें बैकएंड नहीं है वो स्टैटिक वेबसाइट, जिसमें बैकएंड है वो डायनामिक वेबसाइट। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, ठीक है, कंफ्यूज मत करना। स्टैटिक वेबसाइट बना लो पहले, जिसमें कि आप अपने कंप्यूटर पे वेबसाइट्स बना रहे होगे और उसमें आप डिज़ाइंस बना रहे होगे, और उसके बाद आप लोग चले जाओ यहाँ पर पीएचपी की सहायता से और माई सीक्वल की सहायता से। बहुत अच्छी एपीआई है, मैंने कोर्स डाल रखा है पूरा पीएचपी का। रिसोर्सेज की बात कर लेते हैं अब, ठीक है। यहाँ पर रिसोर्सेज की भी मैं बात करना चाहूँगा कि कहाँ से आप लोगों को सीखना है, ठीक है। लेकिन उससे भी पहले एक बात और करना चाहता हूँ। बहुत सारे लोग बोलते हैं मुझसे कि यार हमारी वेबसाइट अच्छी नहीं बनती, हमारी वेबसाइट सुंदर नहीं बनती। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि वेब डिज़ाइनिंग एक अलग चीज़ है और एक डेवलपर बनना अलग चीज़ है। डिज़ाइनर अगर आप हैं, ग्राफिक डिज़ाइनिंग स्किल है आपके अंदर, तो आप लोग अच्छी अच्छी वेबसाइट्स डिज़ाइन कर सकते हैं। एंड बाय डिज़ाइन कर सकते हैं आई मीन कि आप लोग लेआउट्स ड्रॉ कर सकते हैं अच्छे अच्छे। मैं रिकमेंड करता हूँ कि आप ऑलरेडी जो वेबसाइट्स बनी हुई हैं इंटरनेट पे उनसे इंस्पिरेशन लें, डिज़ाइन को देखें और उसको मिमिक करने की कोशिश करें। मैं कॉपी मारने की बात नहीं कर रहा हूँ यहाँ पर, मैं कह रहा हूँ उनसे इंस्पिरेशन लें और अलग अलग कंपोनेंट उसकी तरह बनाने की कोशिश करें ताकि आप एक अच्छे डिज़ाइनर बन जाएं, ठीक है।
तो ये होता है डिज़ाइन पार्ट। डिज़ाइनिंग एक अलग स्किल है और उसका प्रोग्रामिंग, वेब डेवलपमेंट, इन सब चीज़ों से कोई लेना देना नहीं है। डिज़ाइनर एक अच्छे अगर आप हो तो आपको पता है कि क्या चीज़ आंखों को अपीलिंग लगेगा, कौन सा कलर कॉम्बिनेशन यूज़ करना है, वो एक दूसरी स्किल होती है। और ये बात समझने में बहुत लोगों को टाइम लगता है। आप जल्दी समझ लो अपनी लाइफ में, जितनी जल्दी समझ लो अपने वेब डेवलपमेंट करियर में उतना अच्छा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, रिसोर्सेज की बात करता हूँ। तो यार सबसे पहले तो HTML सीखने के लिए मैंने एक HTML का वन वीडियो बना रखा है, ठीक है, HTML in one video। और मैं यहाँ पर कुछ ऐसा नहीं करूँगा कि आप लोगों को ये दिखे ना, मैं ज़्यादा यहाँ पर खिचपिच नहीं करूँगा। रिसोर्सेज यहाँ पर लिख देता हूँ मैं, थ्री वहाँ पर लिखा, फोर यहाँ पर लिख देता हूँ। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा रिसोर्सेज। रिसोर्सेज में पहला मैंने जो बताया आप लोगों को वो है मेरा H T M L in one video। उसमें मैंने उतनी HTML cover कर रखी है जितनी आपको चाहिए। अब आपको क्या वो hundred percent H T M L है? नहीं, वो eighty percent H T M L है जो कि आपको चाहिए। तो आपको eighty percent H T M L कहाँ से करना है ये आपको पता चल गया। लिंक्स मैंने दे रखे हैं, एक पीडीएफ आप लोगों को दूंगा, मज़ा आ जाएगा आपको, सारे लिंक्स उसमें होंगे, टेंशन मत लेना क्या चीज़ कहाँ पर है। लिंक दूंगा, ये पीडीएफ है आप लोगों के लिए बनाई है, ठीक है। उसके बाद अगली एक और रिसोर्स है, वो एक website है, उसका नाम है H T M L cheat sheet dot com. बड़ी धमाकेदार website है और आप खोलोगे ना मज़ा आ जाएगा आपको। ये वीडियो देखना और ये website खोलना, ठीक है। इसके बारे में मैं ज़्यादा नहीं बोलूँगा। इसमें HTML के कंपोनेंट्स आप लोगों को मिलेंगे, अलग-अलग तरह के कलर सेलेक्ट करने का मौका मिलेगा और भी बहुत तरह के अमेजिंग कंपोनेंट्स आपको मिलेंगे, ठीक है। तो आपकी ज़िंदगी को आसान ये बना देगी, ठीक है। आप खोल के देखोगे आपको पता चल जाएगा। उसके बाद जो मेरा कंप्लीट वेब डेवलपमेंट का कोर्स है ना, फ्री कोर्स है, यूट्यूब पे डाल रखा है मैंने, वेब डेवलपमेंट कोर्स। जो बात मैंने करी है ना यहाँ पर, जो मैंने आप लोगों को बताया है, मैंने नोड जेएस के साथ ये वाला रूट लेके पूरा करा रखा है, एकदम एंड टू एंड होस्टिंग के साथ, होस्टिंग के साथ। तो आप लोग उसको अगर वॉच करते हो तो ये सब चीज़ें जो मैंने बताई हैं वो ऑटोमेटिकली ही कवर आपकी हो गई, ठीक है। बट अगर आप लोग बैकएंड में पीएचपी यूज़ करना चाहते हो, अगर आपको लगता है कि नोड जेएस आप नहीं जाना चाहते, पीएचपी यूज़ करना चाहते हो आप, जो कि थोड़ा सा आसान पड़ेगा आप लोगों को, नोड जेएस से ज़्यादा आसान पड़ेगा। लोगों को लगता है नोड जेएस में JavaScript है तो वो आसान पड़ेगा, बट नोड जेएस से आसान पीएचपी पड़ेगा, इसीलिए पीएचपी पॉपुलर है, ठीक है। पीएचपी अगर आप लोग यूज़ कर रहे हो तो मैंने पीएचपी का एक वन वीडियो बना रखा है, ठीक है। पीएचपी का वन वीडियो बना रखा है और पीएचपी का कोर्स भी बना रखा है, उनमें डिफरेंस बता देता हूँ। पीएचपी का वन वीडियो प्लस कोर्स, अगर आप पूरी पीएचपी को एक वीडियो में सुनना चाहते हो, थोड़ा फास्ट रहता है वो वीडियो और उस पर सारी चीज़ें जल्दी जल्दी कवर मैंने कर रखी होती है, सिर्फ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट। उसके बाद अगर आप चाहते हो कि आप गूगल सर्च से, स्टैक ओवरफ्लो से, ऑनलाइन रिसोर्सेज से अपना काम चला लोगे, सिर्फ दो घंटे का तीन घंटे का वीडियो देख के आपका काम हो जाएगा, तब आप लोग ये देख सकते हो वन वीडियो। वरना अगर आपको step by step walk through चाहिए, आपको लगता है आप बिगिनर हो यार, आप चाहते हो कि कैसे एक एक बिट करना है वो मैं आपको बताऊं, उसके लिए आप कोर्स की प्लेलिस्ट को एक्सेस करना। दोनों के लिंक मैंने डाल रखे हैं पीडीएफ के अंदर, इस वीडियो को लाइक करो या ना करो, इस पीडीएफ को ज़रूर डाउनलोड करना यार, क्योंकि इसमें मेहनत लगी है मेरी, आप लोगों के लिए बनाई है। डाउनलोड करना, सारे लिंक मैंने दे रखे हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। लेकिन बात सुन लो पहले, इससे पहले आप पीडीएफ को खोलो, मैं चाहता हूँ आप मेरी बात सुनो सही से, क्योंकि अगर आप बात नहीं सुनोगे तो फिर अच्छे से आप नहीं कर पाओगे, ठीक है। पांचवा जो रिसोर्स है वो है कोड पेन। कोड पेन करके एक website है, उस पर आप सर्च कर सकते हो प्रोजेक्ट्स, उस पर आप प्रोजेक्ट सर्च कर सकते हो, लिटरली आप वहाँ पर डाल सकते हो कि यार मुझे बताओ किस तरह से इमेजेस का एनिमेशन बनाया जाता है। आप इमेज एनिमेशन सर्च करोगे कोड पेन पे, आपको इमेज एनिमेशन के बहुत सारे रिजल्ट्स मिल जाएंगे। और आप लोग कोड पेन ट्राई करो और जाकर उस पर सर्च मारो। आप कोड पेन पे जाके सर्च मारोगे तो आपको बहुत सारे प्रोजेक्ट्स मिलते हैं। तो ये आग हो गया आपके प्रोजेक्ट का एक सोर्स। एक और प्रोजेक्ट का सोर्स है, मैंने H T M L C S S JavaScript project की एक प्लेलिस्ट बना रखी है अलग से, H T M L C S S JavaScript projects, और ये अलग से प्लेलिस्ट मैंने बना रखी है। ये प्लेलिस्ट जो है ऐसा नहीं है कि इसके अंदर ही है, इस कोर्स के अंदर भी प्रोजेक्ट हैं, ये जो मेरा कंप्लीट वेब डेवलपमेंट कोर्स है इसके अंदर भी प्रोजेक्ट्स हैं, बट मैंने यहाँ पर अलग से प्रोजेक्ट्स बना रखे हैं कुछ धमाकेदार, जैसे कि मूविंग कार एनिमेशन, एक गेम बना के दिखाया है आपको, और अलार्म क्लॉक बनाना दिखाई है, सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को बता रखी है। एनालॉग क्लॉक बना के बताई है, सॉरी अलार्म क्लॉक नहीं है वो एनालॉग क्लॉक है जो आपके टिक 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 वाली क्लॉक होती है वो। तो ये सब देख के आपका काम हो जाएगा। इसके बाद कुछ ऐसे टूल्स हैं जो कि सारे वेब डेवलपर्स को सीखने हैं, वो भी मैं आपको जल्दी से बता देता हूँ। हालांकि प्लेलिस्ट में सारे मैंने लिखे हुए हैं, एक एक करके उनको रीड आउट करता हूँ। जो यूएक्स विंग है एक website है जो कि मैं यूज़ करता हूँ आइकॉन्स को डाउनलोड करने के लिए। आपको कभी भी अच्छे अच्छे आइकॉन्स चाहिए तो आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, आप डाउनलोड कर सकते हो। उसके बाद पिक्साबे करके एक website है जिसपे आप लोग को अच्छे अच्छे एच डी इमेजेस मिल जाएंगे, सीनरी हो या फिर आप लोगों को मान लो जिम का कोई फ़ोटो लेना है अगर आप जिम website बना रहे हो, या फिर आप लोगों को किचन का फ़ोटो लेना है, फूड का फ़ोटो लेना है, तो वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। फिर free H T M L five करके website है, वहाँ पर आपको बनी बनाई वेबसाइट्स मिल जाती हैं। अगर आप उनको कॉपी नहीं मानना चाहते तो आप कम से कम उनसे इंस्पिरेशन लेकर, जैसे कि मैंने डिज़ाइन की बात की थी, खुद डेवलपमेंट कर सकते हो, ठीक है, खुद कोडिंग कर सकते हो। इसके बाद अनस्प्लैश करके एक website है और ये एपीआई देती है इमेजेस की आपको। आप अनस्प्लैश का इस्तेमाल करके कीवर्ड के आधार पर कुछ इमेजेस को ला सकते हो अनस्प्लैश के डेटाबेस से। और मैंने ये सारी रिसोर्सेज यूज़ करी है अपने कंप्लीट वेब डेवलपमेंट कोर्स में, ठीक है, तो वहाँ पर आप लोगों को मिल जाएगी। उसके बाद जेसन प्लेस होल्डर करके एक फेक ऑनलाइन रेस्ट एपीआई है जो कि धमाकेदार एपीआई है, आप उसको इस्तेमाल कर सकते हो। उसके बाद मैंने एक गिटहब रिपॉजिटरी लिंक कर रखी है, उसको आप ज़रूर देखना, उसमें और भी आपको बहुत सारी रिसोर्सेज मिल जाएंगी, लेकिन वो बहुत सारी रिसोर्सेज हैं तो उसको एक पिंच ऑफ सॉल्ट के साथ लेना। जो इंपॉर्टेंट रिसोर्सेज हैं वो इस पीडीएफ में मैंने डाल दिए हैं। आई होप कि आप लोगों को इनफ मटेरियल मिल गया है वेब डेवलपमेंट सीखने के लिए। अब आप लोगों को स्टार्ट करना है, सारी रिसोर्सेज मैंने बना रखी हैं। चैनल पर मैंने वेब डेवलपमेंट का बहुत सारा मसाला डाल रखा है और आप लोगों को किस तरह से उसको यूज़ करना है इस वीडियो में मैंने आप लोगों को बता दिया है। आई होप ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर ये वीडियो हेल्पफुल है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना और उसी के साथ साथ Web development की प्लेलिस्ट को एक्सेस कर लेना। I think this is the best way. आप फ्रंट एंड तो कम से कम इससे सीख सकते हो, और उसके बाद अगर आपको पीएचपी में जाना है तो आप यहाँ पे स्विच मार सकते हो, ठीक है। आई होप चीज़ें क्लियर हैं। अब फ्रेमवर्क की अगर मैं बात करूं तो मैं कभी बाद में वीडियो बना दूंगा कि ये सब करने के बाद फ्रेमवर्क्स में कैसे स्विच करना है, कैसे आप लोग वेब डेवलपमेंट के जो फ्रेमवर्क्स होते हैं Angular, Vue JS, React JS, इन सब चीज़ों को यूज़ कर सकते हो। बट मेरे हिसाब से आप लोगों को बेसिक वेब डेवलपमेंट आना चाहिए अगर आप लोग यूज़ करना चाहते हो इन फ्रेमवर्क्स को भी तो, ठीक है। सो आई होप कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.